तो पिछले पार्ट में हमने देखा था कि लियो और एनी एक विलेज में पहुंचते हैं, जहां पर उनकी किस्मत अच्छी थी, इसीलिए वो विलेज ऑनर से ही मिले थे। तो ऑनर अब उन्हें पूरी स्टोरी बता रहे थे कि कैसे कुछ टाइम पहले उनके विलेज के अंदर एक डिमन आया था। वो उनसे कह रहा था कि इस गांव को छोड़कर चले जाओ। तो अब इस पार्ट की स्टार्टिंग पिछले पार्ट के आगे से ही होती है। हम देखते हैं कि ओल्ड मैन कह रहे थे कि हमें भी इसका कारण नहीं पता कि वो ऐसा क्यों कह रहा था, ये विलेज आज नहीं बना है, लेकिन ये ज़्यादा पुराना भी नहीं है, करीबन सौ साल पहले इसे बनाया गया था, जिसके बाद से हम सभी लोगों ने बहुत ज़्यादा मेहनत की और इसे इतना ज़्यादा डेवलप किया।
这老 小是怕你 二人也难。
हम बाकी बाहर की दुनिया से बिल्कुल अलग हैं, ना ही हमारी किसी से कोई दुश्मनी है और ना ही कोई लेना देना।
哎呀，倒也 不是什么见不 得人之事。
हम हर रिसोर्स और हर चीज़ यहाँ पर खुद बनाते हैं, इसलिए मुझे समझ में ही नहीं आता कि आखिर कौन है जो हमसे इस विलेज को छुड़ाना चाहता है और वो डिमन भी ऐसा क्यों कर रहा है, इसका कारण अभी हमें नहीं पता। साथ ही ओल्ड मैन ये भी बताते हैं कि वो डिमन उनके लोगों को मार रहा था, इस वजह से किसी की भी हिम्मत नहीं हुई ये पूछने की कि आखिर वो ऐसा क्यों कह रहा है। वैसे यहाँ पर एनी कहती है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आपको कोई गलत फहमी हो गई हो, वो कोई इंसान ही हो या फिर कोई अपने फायदे के कारण ऐसा कह रहा हो। अब यहाँ पर लियो कहने लगता है कि बात थोड़ी थोड़ी ठीक है, लेकिन क्या आपने कुछ ऐसी चीज देखी थी जिससे आपको लगे कि वो सच में एक डिमन था? क्योंकि अभी ओल्ड मैन ने बस यही बताया था कि वो काले कपड़े में था और बहुत डरावना था, तो इससे ये साबित नहीं होता है कि वो एक डिमन है। लेकिन ओल्ड मैन कहते हैं कि तुम सही कह रहे हो, मैंने उसमें कुछ चीजें नोटिस की थी, बाकी सब लोग तो लौट चुके थे लेकिन मैं सबसे आखिरी में गया था और जब वो डिमन वहां से लौट रहा था तब उसके सर से बिल्लियों की तरह पेने और खरगोश की तरह दो लंबे कान निकलने आए थे, साथ ही उसके नाखून और ज्यादा बढ़ने लगे थे। मैं भी ये देखकर बहुत डर गया था और वापस लौट आया था। इसके बाद ओल्ड मैन बताते हैं कि उस डिमन ने हमें एक महीने की मोहलत दी है इस गांव को छोड़ने के लिए, नहीं तो वो हम सभी को मार देगा। साथ ही उसने हमारी फसलें भी बहुत ज़्यादा बर्बाद कर दी थी, हमारे पास और कोई चारा ही नहीं है और एक महीना पूरा होने वाला है, बस कुछ ही दिन बचे हुए हैं। ये बात सुनकर लियो एनी से कहता है कि देखा, हमने तो सुना था शायद वो इसी के बारे में था, जरूर ही यही वो घोस्ट किलर होगा। अब लियो बहुत ज़्यादा खुश भी लग रहा था। वो कहता है कि चलो अच्छा है, हम सही जगह पर पहुंचे हैं, अब मैं उसे खत्म कर दूंगा। और साथ ही वो ओल्ड मैन से भी प्रॉमिस कर रहा था कि हम इस विलेज को बचा लेंगे। लेकिन यहाँ पर ओल्ड मैन खड़े होते हैं और कहते हैं कि हम पहले ही बहुत लोगों को बुला चुके हैं और अब हमें किसी पर भी भरोसा नहीं है। वो कह रहे थे कि यंग जनरेशन तो सच में किसी काम की नहीं है, क्योंकि जितने भी लोग आए थे उन्हें तो बेवकूफ़ियों के लिए अवार्ड मिलना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ तुम्हारे लिए ये सब कह रहा हूँ, बल्कि मुझे चिंता है कि कहीं इस चीज़ में तुम दोनों को कुछ हो ना जाए और मैं जानता हूँ कि तुम भी मेरी बात समझोगे।
इसके बाद वो गेट खोलते हैं और कहते हैं कि तुम दोनों को ही यहाँ से वापस लौट जाना चाहिए, क्योंकि एक महीना पूरा होने वाला है और अब वो डिमन कभी भी यहाँ पर आता होगा। मैं नहीं चाहता कि तुम्हें हमारी वजह से किसी प्रॉब्लम में फंसना पड़े। अब लियो उनसे कुछ कहने के आगे बढ़ ही रहा था, लेकिन तभी एनी उसे रोक देती है और इसके बाद वो ओल्ड मैन से कहने लगती है कि हम जानते हैं कि आप ये सब क्यों कह रहे हो, लेकिन हम सोच रहे थे कि हमारे यहाँ आने की गलती शायद गलती नहीं हो, शायद हमारा यहाँ आना पहले से लिखा हो और ज़रूर ही हमें यहाँ पर किसी कारण से भेजा हो। तो हम सोच रहे थे कि अब इतने सुंदर विलेज में तो हम आ ही गए हैं, तो दो तीन दिन घूम कर जाएं। अब विलेज ओनर उसको इस चीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं थी और यहाँ पर लियो भी उनसे रिक्वेस्ट कर रहा था, तो इस वजह से वो हाँ कर देते हैं। मगर वो कहते हैं कि देखो तुम लोग यहाँ पर रुक तो सकते हो, लेकिन अपनी सुरक्षा खुद करना और एक महीना पूरा होने से पहले यहाँ से लौट जाना, वरना तुम्हारी जान की जिम्मेदारी हमारी नहीं होगी। इस चीज़ पर वो दोनों हाँ करते हैं और अब वो विलेज घूमने के लिए निकल चुके थे। अब वो ऐसे ही विलेज में घूम रहे थे और चीज़ें देख रहे थे, तभी लियो सामने दो लोगों को देखता है जो कि खेती के औजार में धार तेज कर रहे थे। अब यहाँ पर लियो को लगता है कि शायद वो इस हथियार में धार उस डिमन को मारने के लिए कर रहे थे और हालांकि ये सच भी है। तो यहाँ पर इसके लिए उनके पास जाता है और उनसे कहने लगता है कि इस चीज़ से कुछ नहीं होने वाला, इतने से तुम लोग उस डिमन को नहीं मार सकते। और इसके बाद वो अपने पास से कुछ तलिस्मान निकाल कर उन्हें देने लगता है, ये रखो, ये तुम्हारे बहुत काम आएंगे। लेकिन वो लोग कहने लगते हैं कि हमें ये नहीं चाहिए और यहाँ से निकलो। अब एनी भी लियो को पकड़कर वहां से ले जाती है और कहती है कि तुम उन्हें ये क्या देने की कोशिश कर रहे थे, उन्हें इसके बारे में कुछ भी नहीं पता। अब एनी उसे वहां से ले जाती है और इसके बाद अब वो एक लेक के पास आ जाते हैं। यहाँ पर खड़े होकर लियो एक माउंटेन को देखता है और कहने लगता है कि मुझे समझ आ गया कि आखिर डिमन चाहता क्या है। इस चीज़ पर एनी पूछती है तो मुझे भी तो बताओ कि वो क्या चाहता है। अब लियो कहने लगता है कि मैंने बहुत पहले एक किताब रीड किया था, उस किताब में लिखा था कि यहीं कहीं एक लेक है जिसे खुद गॉड ने क्रिएट किया था कुछ इविल स्पिरिट्स को कैद करने के लिए। अब एनी को ये बात समझ में नहीं आ रही थी और उसे पता भी नहीं था कि ये सच है या फिर झूठ। तो यहाँ पर पास में ही बैठे हुए एक ओल्ड मैन कहने लगते हैं कि तुमने बिल्कुल सही पढ़ा है। और इसके बाद अब वो बात डिटेल में बताते हैं कि एक लीजेंड यहाँ पर आया था, उसने सभी को बताया था कि बहुत टाइम पहले की बात है, कई डिमन और कुछ इविल स्पिरिट्स गॉड के पीछे पड़े हुए थे। तो गॉड ने गुस्से में आकर उन्हें इस लेक में कैद कर दिया। साथ ही वो लीजेंड बताता था कि इस माउंटेन में एक ट्रेजर छुपा हुआ है। अब एनी कह रही थी कि अच्छा, तो इसका मतलब वो सभी इस लेक के नीचे कैद हैं। तो यहाँ पर वो ओल्ड मैन कहते हैं कि मुझे कुछ नहीं पता, ये सब बातें सिर्फ हमने सुनी है, हमसे कोई भी इस बात की गारंटी नहीं ले सकता कि ये सब सच है या झूठ।
इसके बाद अभी दोनों वहां से आगे बढ़ रहे थे। लियो यहाँ पर कह रहा था कि जरूर वो demon slayer इस विलेज को अपने हाथों करना चाहता होगा, क्योंकि वो यहाँ से उस लेक को आराम से डिस्ट्रॉय कर सकता है। मगर अब एनी कहने लगती है कि ये काम वो दूसरी जगह से भी तो कर सकता था, तो फिर यहाँ पर से ही करना क्या कारण हो सकता है। इस पर लियो कहता है कि, कि तुमने सुना नहीं, वो ट्रेजर के बारे में बता रहे थे। इस पर लियो कहता है कि तुमने सुना नहीं, वो ट्रेजर के बारे में बता रहे थे, तो शायद ट्रेजर ही इसकी चाबी हो और शायद उसी में कोई ऐसी चीज हो जिससे इस लेक के फॉर्मेशन को ब्रेक किया जाए। यहाँ पर एनी को कुछ समझ में नहीं आया था, तो लियो उससे कहता है कि कुछ नहीं, तुम इस बारे में ज्यादा मत सोचो। और फिर इसके बाद वो दोनों ही वहां से वापस लौट कर चले जाते हैं। रास्ते में उन्हें ओल्ड मैन मिलते हैं जो कि कहते हैं कि मैं डिफेंस की तैयारी करने जा रहा हूँ क्योंकि अब वो डीमन आने वाला है, मेरे हिसाब से तुम लोग को घर के लिए निकल जाना चाहिए। इस पर ये दोनों हाँ करते हैं और वहाँ से आगे बढ़ जाते हैं। अब ओल्ड मैन लौट चुके थे और ये दोनों यहाँ इन ओल्ड मैन के घर पर आकर बैठ जाते हैं और चाय पीने लगते हैं। तभी लियो नोटिस करता है कि वो ओल्ड मैन के दोनों पोते अभी एक एक बाल्टीन पानी लेकर आ रहे थे। ये देखते हुए लियो अपनी स्पिरिचुअल पावर से उनकी बाल्टी उठा लेता है और यहाँ खींचने लगता है। वो दोनों लड़के बहुत ज्यादा शौक होते हैं। अब लियो उसी बर्तन में पानी डाल देता है जिसके लिए वो लड़के उस बाल्टी को ला रहे थे। यहाँ पर वो लियो की तारीफ करते हुए कह रहे थे कि आप तो सच में कमाल के हो। इसके बाद लियो अपनी स्पिरिचुअल पावर से रखी सब्जियों को भी उठाता है और उन्हें काटना चालू कर देता है। इसके बाद वो प्लेट भी जमाता है और बाहर झाड़ू भी लगाता है। ये सब वो स्पिरिचुअल पावर से कर रहा था या उन दोनों लड़कों का काम बहुत आसान हो चुका था। वो दोनों बाहर आते हैं और अब उन्हें वो झाड़ू बहुत पसंद आई थी। वो उस पर बैठ जाते हैं और उड़ना स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि लियो को इतनी लगन से काम करते हुए देखकर एनी कह रही थी कि कल्टीवेटर अपनी स्पिरिचुअल पावर को फाइट के दौरान या फिर अपनी ट्रेनिंग में यूज करते हैं, लेकिन तुम तो इसका यूज काम के लिए कर रहे हो। इस चीज पर लियो कहता है कि तुमने बिल्कुल सही कहा, फाइट ही सब कुछ नहीं है और वैसे भी अगर इस चीज से वो बच्चे खुश हो रहे हैं तो इसमें प्रॉब्लम क्या है। अब इस चीज से एनी उससे इम्प्रेस थी और इसके बाद सीन चेंज हो जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि ओल्ड मैन और सारे गांव वाले अब अपने खेतों के पास खड़े हुए थे और डीमन ऑफ द नाइट का इंतजार कर रहे थे। हम देखते हैं कि यहाँ पर लियो और एनी भी आ जाते हैं और अब उन्हें देखकर ओल्ड मैन कह रहे थे कि तुम लोग अभी तक यहाँ से गए नहीं, लेकिन चलो कोई बात नहीं, अब तुम भीड़ में पीछे खड़े हो जाना जिससे कि वो डीमन तुम्हें ना देख पाए। इस चीज पर लियो हाँ करता है और उसके बाद ये पार्ट यहीं पे एंड हो जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है प्लीज इसे लाइक कर दीजिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर लीजिएगा। अब मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस एंड टेक।